हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आप WhatsApp पेमेंट्स यूज़ करते हो तो WhatsApp पेमेंट्स में आप जो है तीन ट्रांजैक्शन करके 105 रुपीज़ जो है कैशबैक कैसे पा सकते हो, इसके बारे में सारे स्टेप्स बताने वाला हूं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ऐसे ही वीडियोस आगे देखने के लिए। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो WhatsApp पेमेंट में कैशबैक लेने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे WhatsApp एप्लीकेशन ओपन करना है। एप्लीकेशन ओपन करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको हमेशा की तरह मिल जाएगा अपने स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे सबसे सिंपल आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जो right hand side top corner में तीन डॉट का जो ऑप्शन है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पेमेंट्स का जो ऑप्शन विजिबल हो रहा है उसके ऊपर टैप कर देना है। पेमेंट्स ऑप्शन में जाने के बाद आप देख सकते हो हम आ चुके हैं WhatsApp पेमेंट्स के अंदर। यहाँ पे अगर आपने अभी तक अकाउंट ऐड नहीं किया है तो आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल कर देना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ऐड पेमेंट मेथड का ऑप्शन यहाँ पे विजिबल हो रहा है। अभी आप देख सकते हो ऑलरेडी मेरा एक अकाउंट यहाँ पे एडेड है, बट अगर ये अकाउंट मैंने पहले से ऐड नहीं किया होता तो सिर्फ मुझे यही एक ऑप्शन विजिबल हो जाता जो है ऐड पेमेंट मेथड। तो WhatsApp पेमेंट पे आप साइन अप कैसे कर सकते हो इसके ऊपर ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर वीडियो है, तो वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हो। तो पेमेंट मेथड ऐड करने के बाद अभी जो है आप 105 कैशबैक कैसे पा सकते हो तो वो स्टेप्स आपको बता देता हूँ। आपको ऊपर स्क्रॉल कर देना है। ऊपर स्क्रॉल करने के बाद अभी आप यहाँ पे देख सकते हो send money and get 105 cashback. अभी ये जो कैशबैक है आपको उसके नीचे का मैसेज जो है अच्छे से पढ़ लेना है। Get 35 cashback up to three times when you send one or more to different contacts. तो ये जो कैशबैक है आपको तीन टाइम मिल सकता है, यानी कि 35 रुपीज़ का जो कैशबैक है ये आपको थ्री टाइम्स मिल सकता है, बट उसके लिए आपको एक रुपये या उससे ज़्यादा का ट्रांजैक्शन करना है तीन अलग अलग कॉन्टैक्ट पे, एक ही कॉन्टैक्ट पे नहीं दोस्तों। अगर आपके फ्रेंड्स जो है उन्होंने WhatsApp पेमेंट जो है एक्टिवेट किया है तो फॉर एग्जांपल आपके ए फ्रेंड को आपने भेज दिया है वन रुपीज़ तो आपको थर्टी फाइव रुपीज़ कैशबैक मिल जाएगा। आपके सेकंड फ्रेंड को आपने वन रुपीज़ सेंड किया है तो उसका आपको थर्टी फाइव रुपीज़ कैशबैक मिल जाएगा। और आपके जो थर्ड फ्रेंड है उन्हें आपने वन रुपीज़ ट्रांसफ़र किया है तो उसका भी कैशबैक जो है आपको मिल जाएगा। तो ऐसे अलग अलग तीन कॉन्टैक्ट पे आपको एक रुपये या उससे ज़्यादा ट्रांजैक्शन करना है, तब जाके आपको यहाँ पे थर्टी फाइव जो है कैशबैक मिल जाएगा और टोटल मिला के हो जाता है वन ज़ीरो फाइव। तो यही आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे करते हैं पहला ट्रांजैक्शन और आपको बस एक ही एग्जांपल में मैं दिखा दूंगा कि थर्टी फाइव रुपीज़ कैशबैक हमें सच में मिलता है या नहीं। तो यहाँ पे पेमेंट करने के लिए सेंड पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेंड पेमेंट ऑप्शन में जाने के बाद आपको उन पर्सन का कॉन्टैक्ट सिलेक्ट करना है जिसे आप ट्रांसफ़र करना चाहते हो अमाउंट। आपको ऊपर यहाँ पे सर्च बार भी मिल जाएगा, तो वहाँ पे भी टैप करके आप सर्च कर सकते हो कॉन्टैक्ट। तो मैं डायरेक्टली सर्च कर लेता हूँ यहाँ पे।
तो यहाँ पे मैंने कॉन्टैक्ट सर्च करके सिलेक्ट कर लिया है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे अमाउंट एंटर करने का ऑप्शन आ रहा है। तो जैसे कि वहाँ पे मैसेज में लिखा था कि एक रुपये या एक से ज़्यादा अगर आप ट्रांसफर करते हो तो थर्टी फाइव कैशबैक मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल के लिए सिर्फ फाइव रुपीज़ ट्रांसफ़र करके देखते हैं और नोट ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे टेस्ट करके हम एंटर करते हैं ताकि हमें पता चले हमने किस लिए ट्रांजैक्शन किया था। आपको नेक्स्ट ऑप्शन सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते ही अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जिसे हम पैसे भेज रहे हैं उनका नाम यहाँ पे विजिबल हो जाएगा, हमारे अकाउंट के डिटेल्स यहाँ पे विजिबल हो जाएगा, टोटल अमाउंट विजिबल हो जाएगा और सिंपली ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने के लिए थर्टी फाइव जो है थर्टी फाइव का कैशबैक पाने के लिए यहाँ पे सेंड पेमेंट के ऊपर पहले क्लिक करके ट्रांजैक्शन कंप्लीट करना है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एक ऑप्शन भी आपको विजिबल हो जाएगा, you will receive thirty five cashback for this payment by continuing you accept the cashback terms and conditions. तो ज़्यादा कुछ नहीं है, हमें सिंपली सेंड पेमेंट के ऊपर क्लिक करना है और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। हम आ चुके हैं लास्ट पेज पे। यहाँ पे हमें सिंपली यूपीआई पिन जो है एंटर कर देना है। यूपीआई पिन मैंने एंटर कर दिया है। यहाँ पे बॉटम में यहाँ पे आपको टिक मार्क का साइन मिलेगा, उसके ऊपर टैप करना है ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने के लिए। आप देख सकते हो पेमेंट प्रोसेस में है तो वेट करते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव रुपीज़ जो है यहाँ पे मैंने भेज दिया। अभी भी अभी यहाँ पे प्रोसेसिंग में था, अभी यहाँ पे कंप्लीटेड आ चुका है। तो डिटेल चेक करने के लिए आप सिंपली यहाँ पे टैप कर सकते हो और अभी आप देख सकते हो यहाँ पे कंप्लीटेड हो चुका है। और यहाँ पे एक नोट आप पढ़ सकते हो, you will receive thirty five cashback typically up to four days after an eligible payment is completed. तो यहाँ पे हमने पेमेंट जो है फाइव रुपीज़ का सक्सेसफुली कर दिया है कंप्लीट। वेट करते हैं कैशबैक के लिए, तो इसे मैं हटा देता हूँ अभी के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे WhatsApp की ओर से मुझे एक मैसेज आ गया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर मैं स्क्रॉल करता हूँ नीचे तो यहाँ पे आप देख सकते हो WhatsApp sent you thirty five cashback for your payment to Sachin. तो सचिन जिन्हों जिन्हें मैंने पेमेंट ट्रांसफ़र किया था, ये WhatsApp का मैसेज है और एक बैंक का मैसेज भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। Dash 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 link to account number so and so is credited with thirty five rupees. तो यहाँ पे आपके सामने दोस्तों ये मैसेज और WhatsApp का मैसेज है, हमें जो है कैशबैक मिल चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हो cashback for payment to Sachin Inamdar. तो ये व्यू पेमेंट के ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये सारी डिटेल्स वापस यहाँ पे आ जाएंगे। तो आपके सामने दोस्तों यहाँ पे आपने देखा होगा कि एक सिंगल ट्रांजैक्शन में जो है हमें यहाँ पे थर्टी फाइव रुपीज़ जो है विद इन फाइव मिनट्स तुरंत ट्रांसफर हो चुके हैं। फाइव मिनट्स भी बहुत ज़्यादा बोल दिया मैंने, एक मिनट के अंदर ही जो है ट्रांसफर हो चुका था मुझे। और दूसरी चीज़, यहाँ पे जब मैसेज आया था तब वहाँ पे मेंशन किया था कि वर्किंग फोर डेज में हमें जो है कैशबैक मिल जाएगा, बट यहाँ पे बहुत ही तुरंत आपको मिल जाएगा, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप जो है WhatsApp पे ऐसे ही अलग तीन कॉन्टैक्ट्स पे ट्रांजैक्शन करके thirty five, thirty five and thirty five ऐसे कैशबैक पा सकते हो और इन, इन टोटल आपको one zero five cashback WhatsApp payment use करके मिल जाएगा।
तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी पता चले कि कैशबैक का ऑफर चल रहा है भाई, ऑफर छोड़िएगा नहीं। मैं आप सभी से मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। धन्यवाद।